नमस्कार, मैं बसंत layer 3 education पर आपका स्वागत करता हूं। तो साथियों, कल के वीडियो में हमने 31 अक्टूबर 2017 का जो पेपर है एमपीएसआई का, इसके क्वेश्चन नंबर 1 से 35 तक की चर्चा की है। अब आगे हम बात करने वाले हैं 36 से 70 तक के प्रश्नों की। तो चलिए आप जल्दी से जुड़ जाइए और आगे बढ़ते हैं। पहला प्रश्न आपके बीच है, प्राचीन का विलोम शब्द क्या होगा? ठीक है, प्राचीन का विलोम शब्द पुराना नहीं होता है, पुराना भी प्राचीन का पर्यायवाची है, न कि विलोम है। कोई भी शब्द अर्वचीन नहीं होता है, शब्द अर्वाचीन होता है। और प्राचीन शब्द जो है प्राचीन का विलोम नहीं है, अर्वाचीन जो शब्द देख रहे हो आप, यह प्राचीन का विलोम शब्द है। तो साथियों, एक महत्वपूर्ण बात मैं आपको बता देता हूँ कि आपकी एमपीएसआई की जो एग्ज़ाम है वह आ जाएगी, जल्द ही आ जाएगी, क्योंकि लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई है। तो जो समय का सदुपयोग आप कीजिए। कुछ समय तक सरकार जो है इकोनॉमी की तरह अपना ध्यान बटाएगी, उसके बाद जो है सभी विभागों में बहुत सारी रिक्तियाँ हो जाएगी। तो ऐसी स्थिति में सरकार भारी संख्या में जो है भर्तियाँ निकालेगी, तो आप उसके लिए तैयार रहिए। तो ये जो हिंदी का पेपर कर रहे हैं साथियों, इसमें आपका पूरा रिवीजन हो रहा है, ठीक है। तो आप जुड़े रहें, अंत तक देखते रहें और मेरे सभी पेपर को देखें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को subscribe ज़रूर करें। सिंपल क्वेश्चन आपके बीच पूछा गया है, मध्य प्रदेश के निमाड़ क्षेत्र की बोली का नाम बताइए। तो निमाड़ में क्षेत्र में कौन सी निमाड़ी बोली बोली जाती है? एमपीएसआई का सिलेबस तो आपने देखा होगा साथियों, जो क्वेश्चंस बनते हैं बहुत ही सिंपल बनते हैं और सिलेबस के अंदर से ही बनते हैं। पूछा गया है अनुभाव किसे कहते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका साथियों, रस में एक होता है अनुभाव, एक होता है विभाव। यहाँ पे पूछा गया है अनुभाव के बारे में, ठीक है। अनुभाव क्या होता है इसके बारे में हम थोड़ा सा बात इसमें करते हैं। तो साथियों समझिए कि अनुभाव क्या होता है। मनोगत भाव को व्यक्त करने वाले शरीर के विकार, ठीक है। कौन से विकार? मनोगत भाव को व्यक्त करने वाले। विकार का मतलब होता है परिवर्तन, परिवर्तन, ठीक है। तो इसमें बात हो रही है कि परिवर्तन की। ध्यान से सुनिए कि मनोगत भाव को व्यक्त करने वाले शरीर विकार, शारीरिक विकार अनुभाव कहलाते हैं। यानी कि वह वह परिवर्तन, हमारे शारीरिक वह परिवर्तन, शरीर के वह परिवर्तन जो कि मनोभाव व्यक्त कर देते हैं, उनको अनुभाव कहते हैं। जैसे कि जैसे कि मैं आपके सामने थोड़े शब्द लिख रहा हूँ, जैसे कि हम अचानक रुक जाते हैं, स्तंभ हो जाते हैं, ठीक है, लेकिन हम बोलते नहीं हैं। तो ये क्या हुआ, शारीरिक परिवर्तन हुआ जिससे मन का भाव व्यक्त हुआ है, ठीक है। और भी है रोमांस, ठीक है, रोमांच होना और स्वर भंग हो जाना, ये क्या है? सब शारीरिक परिवर्तन है, यानी कि शारीरिक विकार हैं। और इसके अलावा कंप, कांप जाना, कंप हो जाना, विवर्णता, विवर्णता यानी कि रंगहीनता, क्या कहेंगे इसे? रंगहीनता, अश्रु आ जाना, ठीक है। तो ये सभी क्या हैं? ये सभी अनुभाव हैं। तो आपका सही होगा, अनुभाव किसे कहते हैं? तो रति, हास, शोक आदि स्थायी भावों को प्रकाशित या व्यक्त करने वाली आश्रय की चेष्टाएं क्या कहलाती हैं? अनुभाव कहलाती हैं। दोस्तों जो पुराने सारे पेपर जो बना मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, उन सभी पेपर्स को आप देखिए तो आपका जो है रिवीजन हो जाएगा, क्योंकि मैं किसी एक विशेष टॉपिक को लेके हर प्रश्न में चर्चा आपके सामने कर रहा हूँ। संचारी भाव कहलाता है। अब संचारी भाव किसे कहते हैं? ठीक है, संचारी भाव को एक और नाम दिया जाता है व्यभिचारी, व्यभिचारी भाव, ठीक है, व्यभिचारी भाव भी संचारी भाव को कहा जाता है। मन में संचरण करने वाले यानी आने जाने वाले, मन में संचरण करने वाले यानी कि आने जाने वाले भाव को क्या कहा जाता है? संचारी भाव कहा जाता है। जैसे कि संचारी भाव की टोटल संख्या पूछी जाए, पूछ लिया जाए कि संचारी भाव की टोटल संख्या कितनी होती है, तो 33 प्रकार के संचारी भाव होते हैं। इसमें जैसे कि मैं कुछ आपके सामने नाम लूँगा, हर्ष होता है, त्रास होता है, ग्लानि, शंका, विषाद, लज्जा, चिंता और मोह, उत्सुकता, चपलता, जड़ता, निर्वेद, धृति, मति, वितर्क, आलस्य, स्वप्न, मद और मरण, श्रम, निंद्रा, स्मृति, उन्माद। ये क्या है साथियों? ये ऐसे परिवर्तन हैं जो अस्थायी होते हैं, यह स्थायी नहीं होते हैं। तो संचारी भाव किसे कहते हैं? तो संचारी भाव वह भाव है जो केवल थोड़ी देर के लिए स्थायी भाव को पुष्ट करने के निमित्त सहायक रूप में आते हैं, तुरंत लुप्त हो जाते हैं, यानी कि यह अधिक समय तक नहीं रहते हैं, ये संचारी भाव कहलाते हैं। सहयोगी का विलोम क्या होगा साथियों? तो सहयोगी का विलोम होता है प्रतियोगी। वृक्ष का पर्यायवाची होगा, ठीक है, तो वृक्ष के कुछ महत्वपूर्ण पर्यायवाची मैं आपके सामने लिखता हूँ। तरु, पेड़, जो कि आपको पता है, उसके अलावा द्रुम, पादप, विटप, विटप और होता है शाखी। ये जो है साथियों वृक्ष के पर्यायवाची शब्द हैं। इसके अलावा एक और इसका पर्यायवाची होता है गाज, जो कि आप देख रहे हैं ऑप्शन में दूसरा वाला।
अब साथियों वाक्य वाक्य से पूछा गया है जो जिसकी चर्चा मैं कल दो पेपरों में भी मैं कर चुका हूँ, ठीक है, जिसमें आपको पता चल गया होगा कि संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य और सरल वाक्य क्या होते हैं, उनमें क्या क्या अंतर होते हैं, ठीक है। आप सभी वीडियो को देखें, इसलिए मैं कहता हूँ कि आप सभी वीडियो को ज़रूर देखें। चलिए, जो ही मैं वहाँ पहुँचा त्यों ही घंटा बजा, इस वाक्य का संयुक्त वाक्य बनाइए। अब संयुक्त वाक्य की पहचान देखिए आप, यहाँ पे वैसे हैं, क्या जैसे वैसे हैं, ये मिश्रित वाक्य हैं, ठीक है। और यहाँ पे भी जैसे वैसे हैं, मैं वैसे, और यहाँ पे भी क्या है, जो ही मैं वहाँ पहुँचा घंटा बजा, ये सरल वाक्य हैं, ठीक है। तो यहाँ पे और देख पा रहे हो संयुक्त वाक्य की क्या दो सरल वाक्य और से जुड़े हुए हो तो वो संयुक्त वाक्य होगा, तो यहाँ पे होगा दूसरा वाला। साथियों आपके लिए हम भी मेहनत कर रहे हैं और आप खुद भी मेहनत कीजिए। लॉकडाउन का जो समय है इसका आप सदुपयोग कर लीजिए बस, फिर जो है आपका आने वाला समय जो है आपके लिए बहुत ही अच्छा समय होगा। अब शुद्ध वाक्य बताइए, आप उनकी समतुल्यता में नहीं ठहर सकते। अब यहाँ पे देखिए समतुल्यता शब्द थोड़ा डाउटफुल लग रहा है। समतुल्यता, तुलना जो है साथियों, तुलना जो है क्या सम होती है? तुलना कभी भी ऊंच नीच होती है, तुलना हमेशा ऊंच नीच हो जाती है। किसी भी दो चीज़ों को कंपेयर कंपेयर किया जाता है तो उसके गुण में जो है परिवर्तन होता है, कुछ न कुछ कमी किसी एक वस्तु में हो सकती है। उसी प्रकार से समतुल्यता जो शब्द है ये गलत यहाँ पे प्रयुक्त किया गया, यहाँ पे समता शब्द प्रयुक्त होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम उनकी समता में नहीं ठहर सकते, आप उनकी समता में नहीं ठहर सकते, सकाते, ये यहाँ पे गलत यहाँ पे लिखा गया है। शुद्धि जो है वो वर्तनी संबंधी अशुद्धि है। फिर आगे अब है आप उनकी समता में नहीं ठहर सकते, आ, आपे यहाँ पे भी ये गलत हो गया। तो तीसरा वाला सही होगा कि आप उनकी समता में नहीं ठहर सकते। अब अंग्रेजी शब्दकोश से भी क्वेश्चन रहते हैं, पूछा गया है जॉइंट सेक्रेटरी का परिभाषिक शब्द हिंदी क्या होगा, तो संयुक्त सचिव होता है जॉइंट सेक्रेटरी। अब आपको इन शब्दों का ज्ञान होना ही चाहिए। देखिए पूछा गया है कमिश्नर, कमिश्नर शब्द का हिंदी क्या अर्थ होगा, तो इसका हिंदी अर्थ होता है आयुक्त। अब संधि शब्द का हिंदी शब्द बताइए, हिंदी अर्थ बताइए। तो आपने सुना होगा कि दो देशों के बीच जो संधि होती है उस संधि की बात हो रही है यह, यानी मेल मिलाप की बात हो रही है, उसे ट्रीटी कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्रीटी कहा जाता है। तो आपका इसमें सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला, ट्रीटी। इसमें आपको स्पेलिंग का ज्ञान भी होना चाहिए, अगर वो नहीं है फिर भी आप उसको गलत कर लेंगे। जैसे किसी दो देशों के बीच किसी भी पत्र पर हस्ताक्षर होते, संधि होती, समझौता होता है, उसी को ही ट्रीटी कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन साथियों आपके बीच, कर पग गही अंगूठा मुख मेल, प्रभु पोढ़े पालने अकेले हर्षी हर्षी अपने संग खेलत। यानी कि यहाँ पे भगवान श्री कृष्ण की बात कही गई है, यानी कि भक्ति की बात हो रही है। कर पग गही अंगूठा मुख मेलत, यानी पैर का अंगूठा अपने मुख में रख रहे हैं, वो अपने मुख में ले रहे हैं। प्रभु पोढ़े पालने में, मतलब वो पालने में अकेले अपने संग स्वयं के साथ खेल रहे हैं। तो यह किस रस का उदाहरण है? यह वात्सल्य रस का उदाहरण है। वात्सल्य रस का स्थायी भाव होता है रति, या उसे कहें अनुराग, ठीक है, जिसमें भक्ति भाव को पेश किया जाता है। अगली पंक्ति पूछी गई है आपसे, जो कि कबीरदास द्वारा रचित है। लागी बूंद बन बंसी जाए छिन में, गर्भ करे क्या इतना। मतलब ये एक ही लाइन लिखी गई है, इससे पहले वाली लाइन भी मैं आपको बता देता हूँ। मन रे तन कागद का पुतला, मन रे तन कागद का पुतला, ये पहली लाइन है और ये जो लिखी गई ये दूसरी लाइन है। मन रे तन कागद का पुतला, दूसरी लाइन है लागी बूंद बिनसी जाए छिन में, गर्भ करे क्या इतना। मतलब मानव शरीर को कागज के समान बताया है किसने? कबीरदास द्वारा रचित है। किसके द्वारा? कबीरदास द्वारा रचित हैं। और उन्होंने मानव शरीर को कागज से तुलना की है और कहा गया है कि इस कागज के समान इस इस शरीर का आप गर्व नहीं करें, मतलब उसका किसी प्रकार का घमंड न करें, यह किसी न किसी दिन छिन जाएगा, ठीक है, यह बात कही गई है। तो यह कौन से रस का उदाहरण है? तो यह साथियों शांत रस का उदाहरण है। यह करुण रस का उदाहरण नहीं है, यह शांत रस का उदाहरण होगा, ठीक है। करुण का स्थायी भाव क्या होता है? शोक होता है। क्या होता है? शोक होता है। इसमें शोक व्यक्त नहीं हो रहा है और न कि हास व्यक्त हो रहा है और न ही क्रोध व्यक्त हो रहा है, ठीक है। इसमें शांत रस की बात हो रही है, शांत रस की बात हो रही है, जिसका जो स्थायी भाव होता है वो होता है निर्वेद। शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है? निर्वेद होता है, ठीक है। शम होता है, वैराग्य, वितराग होता है। क्या होता है? वैराग्य भी कहा जाता है, वितराग भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मुहावरा को बताइए आप, अधिक खाने वाले को बहुत कम खाना मिलना, ठीक है। ऊँट के मुंह में हल्दी, ये कब से हो गई? ऊँट के मुंह में जीरा होता है, ये मुहावरा होता है, तो यही सही होगा। हाथी के मुंह में धनिया भी <laughs> मुहावरा नहीं है और हाथी के मुंह में जीरा भी गलत है, ऊँट के मुंह में जीरा आपका ये मुहावरा होगा।
काव्य से क्वेश्चन पूछा गया है, में मुख्य चरित्र के जीवन के समग्रता धारण करने के कारण विविधता और विस्तार होता है। यानी कि किसी भी व्यक्ति के विस्तारित रूप से उसका वर्णन होता है। किसी ग्रंथ की बात कर लें अपन, उसके मुख्य चरित्र के विस्तार की बात हो रही, विविधता यानी उसके अलग अलग जीवन के हर एक पहलू का विस्तार होता है। वह क्या है? मुक्त काव्य, महाकाव्य, प्रबंध काव्य या खंड काव्य? तो साथियों वह महाकाव्य होता है। यह महाकाव्य की विशेषता है। महादेवी वर्मा वर्मा ने कहा है कि आ, कवि के विशेष की भावनाओं का चित्रण होता है। किसमें होता है? कविता में होता है। कविता जो है साथियों कवि के भावनाओं को व्यक्त करती है। छंद से आपके सामने क्वेश्चन पूछा गया है कि इसमें प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती है और ग्यारहवीं मात्रा पर यति होती है। ठीक है, इस छंद का नाम बताइए। तो कल साथियों मैंने आपको छंद के बारे में बताया था, मैं और बता देता हूँ कि अब हरि गीतिका, रोला गीतिका और छप्पर, ये चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। ठीक है, तो चौबीस मात्राओं की बात जो हो रही है यह होती है किस में? यह होती है छप्पे में। ठीक है, छप्पे छंद जो है ये किस से मिलकर बनता है? यह रोला, रोला प्लस उलाला, रोला प्लस उलाला से मिलकर बनता है छप्पे। ठीक है, अब रोला में चार चरण होते हैं और छप उलाला में दो चरण होते हैं। ठीक है, और इन चरणों में जो है साथियों चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं। तो यह कई ऑप्शन आपका सही होगा छप्पे। अगला क्वेश्चन आपके बीच, यह रोला और उलाला के योग से बनता है। यहीं से आपका जो है पूरा जो क्वेश्चन सही हो गया है, उलाला बनता है। आगे क्या लिखा है, इसके चार चरण में चौबीस चौबीस मात्राएं होती है, अंतिम दो चरण में अट्ठाईस अट्ठाईस या फिर छब्बीस छब्बीस मात्राएं होती है। इस इसमें चरणों में चार पंक्तियाँ रोला और अंतिम दो पंक्तियाँ उलाला में होती, जो कि मैंने आपको अभी बताई है। ठीक है, तो आपका सही ऑप्शन क्या होगा? छप्पय होगा। ठीक है, ये मैंने यहाँ पे गलत टिक कर दिया था। सही ऑप्शन क्या होगा आपका? छप्पय। अब कविता में दो पक्ष होते हैं, कौन कौन से? एक तो होता है भाव पक्ष और एक होता है कला पक्ष। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है। एमपीएसआई में साथियों पत्र पत्रिकाओं से भी क्वेश्चन जरूर बनते हैं। हर पेपर में आपके सामने जो दूसरा पेपर ये आपके सामने करवा रहा हूँ जो पूरा हो जाएगा, दोनों ही पेपर में मैंने देख लिया है जो सिलेबस के अनुसार ही क्वेश्चन बन रहे हैं। अब उसमें भी जो क्वेश्चन बने थे वो पत्र पत्रिकाओं से बिल्कुल पूछे गए थे। छंद, अलंकार, समास, संधि से पर्यायवाची, विलोम सभी शब्द पूछे जा रहे हैं, क्योंकि टोटल सत्तर नंबर की जो हिंदी पूछी जा रही है उसमें बहुत सारे नंबर की हिंदी पूछी जा रही है और आप आराम से आराम से तैयारी करेंगे धीरे धीरे तो आसानी से आप जो है अचीव कर सकते हैं। आपके पैंसठ से सत्तर के मध्य नंबर आराम से आ सकते हैं। ठीक है, अक्षर शिल्पी कहाँ से प्रकाशित होने वाली पत्रिका है साथियों? ये भोपाल से प्रकाशित होने वाली पत्रिका है।
अगला क्वेश्चन, कला समय कहाँ से प्रकाशित होने वाली पत्रिका? यह पत्रिका भी साथियों भोपाल से प्रकाशित होने वाली पत्रिका है। अगला क्वेश्चन आपके बीच, पल्लवन। अब पल्लवन शब्द आया साथियों, इसका अर्थ होता है विस्तार। पल्लवन शब्द का होता अर्थ होता है विस्तार करना। पल्लवन के लेखन में मतलब किसी भी आ, आ, पद का विस्तार करते समय अप्रासंगिक अनावश्यक विस्तार, मतलब उसमें उसका विस्तार तो किया जा रहा है लेकिन क्या उसमें अनावश्यक बातों का विस्तार कर किया जाना चाहिए? तो बिल्कुल नहीं किया जाना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। उसमें आवश्यक बातों का ही जो है उल्लेख और विस्तार होना चाहिए। पूछा गया है कर्ण और कर्ण का अर्थ बताइए। अब कर्ण का शब्द का अर्थ होता है साथियों कान, जो कि दो ऑप्शन में देख पा रहे हो आप, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, ये दोनों ही ऑप्शन कट जाते हैं। अब बारिश, कर्ण का अर्थ बारिश नहीं होता है, कहीं भी नहीं देखा है हमने, अगर सामान्य रूप से एक बार भी पढ़ा है तो अपन गलत नहीं करेंगे। कर्ण का मतलब काम होता है और कर्ण का मतलब कान होता है। बहुत ही प्रचलित में रहने वाली यहाँ पे मुहावरा पूछा गया है, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। ठीक है, तो क्या होगा सही? अपना अपराध स्वीकार न करके पूछने वाले को दोष, यानी सामने वाले व्यक्ति को दोषी ठहरा देना क्या है? उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। अब दस क्वेश्चन जो है साथियों वो पूछे जाते हैं गद्य पद्य से, जो अपठित होते हैं। आपके सामने ये गद्य दिया गया है जो थोड़ा सा पढ़ते हैं। अगर ज़्यादा बड़ा दिया जाए एग्जाम में साथियों, होता है ऐसा जब हमारी एग्जाम ऑनलाइन होती है तो बहुत बड़े बड़े जो है गद्य पद्य दे दिए जाते हैं, पढ़ने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है और उसी के साथ जो है समय की बर्बादी भी होती है। तो ऐसी कंडीशन में अगर बहुत बड़ा है या तो छोटा है तो इसको हम आसानी से पढ़ सकते हैं, दो बार पढ़ने के बाद पूरा ही याद हो जाएगा। लेकिन अगर बहुत बड़ा दिया गया है तो आप उसे ना पढ़ते हुए, अगर आपके पास समय कम है तो आप सबसे पहले पढ़िए क्वेश्चंस को। क्वेश्चंस को पढ़ने के बाद आपका दिमाग जो है, ब्रेन जो है, उत्तर को ढूंढेगा। उसके बाद अगर आप इसको पढ़ेंगे गद्य को, तो ऑटोमेटिक ही आपका दिमाग जो है उस चीज़ को, उस उत्तर को पकड़ लेगा जो आप जानना चाहते हैं। ठीक है, चलिए थोड़ा पढ़ते हैं इसको। मनुष्य का जीवन बहुत संघर्षमय होता है, उसे पग पग पर कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। फिर भी ईश्वर के द्वारा जो मनुष्य रूपी वरदान की निर्मित इस पृथ्वी पर हुई है, मानव धरती का रूप ही बदल गया है। यह संसार कर्म करने वाले मनुष्यों के आधार पर ही टिका हुआ है। देवता भी उनसे ईर्ष्या करते हैं। मनुष्य अपने कर्म बल के कारण श्रेष्ठ हैं, धन्य है मनुष्य का जीवन। साथियों, मनुष्य ही एक ऐसा प्राणी है धरती पर जो जिसके पास सबसे ज़्यादा सोचने की क्षमता होती है और सबसे बड़ी बात वह कर्म करता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और पूछा क्या गया है, ज़रा इस पर नज़र डालते हैं। उपयुक्त गद्यांश उचित शीर्षक क्या है साथियों? तो शीर्षक क्या है, मनुष्य के बारे में इसमें बात कही गई है और कैसे मनुष्य की बात की गई है, तो कर्मशील मनुष्य की इसमें बात कही गई है। ये आपका दूसरा वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, अब इनमें बिल्कुल यहाँ पे वर्तनी त्रुटि दे दी गई, अगर थोड़ा ध्यान हम नहीं रखें हड़बड़ी में कोई सा भी टिक लग सकता है। इस गद्यांश के अनुसार मनुष्य का जीवन कैसा है? मनुष्य का जीवन बहुत संघर्षमय है। ठीक है, क्या लिखा गया है इसमें? मनुष्य का जीवन बहुत ही संघर्षमय है। पूछा गया है गद्यांश के अनुसार पग पग में कौन सा समास है? समास पे ध्यान दे देते हैं। बहुव्रीहि समास में तीसरा अर्थ निकलता है, जैसे कि दशानन दस हैं आनंद जिसके, यानी जिसके दस सर हैं। दूसरा तीसरा अर्थ क्या निकल रहा है? रावण। तो ये बहुव्रीहि समास हो गया। कर्मधारय समास में क्या होता है साथियों? उत्तर पद प्रधान होता है, उत्तर पद प्रधान होता है या मुख्य होता है। उदाहरण के लिए महादेव, महान है जो देव। ठीक है, किसकी बात हो रही है? देव की बात हो रही है, तो जो उत्तर पद है वो प्रधान है। ठीक है, द्विगु समास, द्विगु समास में पूर्व पद संख्यावाचक होता है। ठीक है, उदाहरण लिख देता हूँ मैं, जैसे त्रिकोण, तीन कोनों का समाहार त्रिकोण। अव्ययीभाव समास, अव्ययीभाव समास में क्या होता है? पूर्व पद अव्यय होता है। अव्यय मतलब ये कि ऐसा शब्द, ऐसा शब्द साथियों जिसका लिंग वचन कारक काल के आधार पर कोई भी विकार जिसमें परि नहीं हो, कोई भी विकार उत्पन्न नहीं हो, उसमें परिवर्तन नहीं किया जा सके, उसे अव्यय कहते हैं। तो ये पग पग, पग पग ऐसे शब्द हैं जिनमें लिंग वचन काल कारक के आधार पर परिवर्तन नहीं हो सकता है, तो ये अव्ययीभाव का समास का उदाहरण है। इस गद्यांश के अनुसार देवता किससे ईर्ष्या करते हैं? तो इसमें अभी अपने पढ़ा साथियों कि देवता मनुष्य से ईर्ष्या करते हैं, क्योंकि मनुष्य का जीवन जो है साथियों बहुत ही सुखमय है, क्योंकि जीवन में हमें नेचर से सब कुछ, प्रकृति से सब कुछ प्राप्त हो रहा है। बस हमें केवल प्रकृति के साथ तालमेल बिठा के चलना है, प्रकृति के साथ संतुलन बिठा के चलना है। हमें प्रकृति से हर वह आवश्यक चीज़ मिल जा, जाती है जिससे हमारा जीवन जो है संचालित होता है। ठीक है, इसीलिए यहाँ पे इस बात को कहा गया है कि देवता मनुष्य से ईर्ष्या करते हैं। पूछा गया है कि मनुष्य क्यों श्रेष्ठ हैं? मनुष्य अपने कर्म बल के कारण श्रेष्ठ हैं, मनुष्य अपने भुज बल के कारण श्रेष्ठ है नहीं, मनुष्य अपने हाथ पैर के कारण श्रेष्ठ नहीं, मनुष्य अपने बुद्धि के कारण श्रेष्ठ हैं। तो यह बात नहीं कही गई है। जो बात कही गई है हमारे जो गद्य में, वो क्या कही गई है? मनुष्य अपने कर्म बल के कारण श्रेष्ठ हैं। ठीक है, बुद्धि है लेकिन अगर कर्म नहीं है तो वह बुद्धि किसी काम की नहीं रहती, इसलिए प्रधानता यहाँ पे कर्म को दी गई है।
अब आपके सामने पद्य आ गया है, ठीक है, पांच क्वेश्चन जो हैं इससे पूछे जाएंगे। इसमें क्या लिखा गया है, मन करता है सूरज बनकर आसपास में दौड़ पा लगाऊं, ठीक है। मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊं। मन करता है बाबा बनकर घर में सब पर धौंस जमाऊं। मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूछ बढ़ाऊं। और आगे इसमें लिखा गया है कि मन करता है तितली बनकर दूर दूर उड़ जाऊं, मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाऊं। अब अपन बढ़ते हैं प्यारे साथियों प्रश्न की ओर। पूछा क्या गया है हमसे, पूछा गया है कि दूर दूर में कौन सा अलंकार है। क्या पूछा गया है, दूर दूर में कौन सा अलंकार होगा। अब साथियों दूर दूर शब्द अन्योक्ति अलंकार होगा, रूपक होगा या उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, ठीक है। इन अलंकारों का सामान्य परिचय मैं आपको दे चुका हूँ। अब आगे बात करते हैं, इसमें सही जो ऑप्शन होगा वो होगा पुनरुक्त प्रकाश अलंकार, यानी कि इसमें क्या हो रहा है, दोहराव हो रहा है। यानी कि जिस शब्द में दो पद हैं, ठीक है, दो पद हैं, उन पदों का क्या हो रहा है, दोहराव हो रहा है, उसको कहा जाता है पुनरुक्त प्रकाश अलंकार, यानी पुनः उसका प्रकाशन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका ऑप्शन सही होगा। बच्चा बाबा बनकर क्या करना चाहता है? बच्चा बाबा बनकर घर में सब धौंस जमाना चाहता है, सब पर धौंस जमाना चाहता है बाबा बच्चा बनके। यहाँ पे जो है बाबा लिख दिया गया है, बच्चा बाबा बनकर घर में सब पर होश जमाना चाहता है, नहीं, बच्चा बाबा बनकर घर में सब पर धौंस जमाना चाहता है, ये पंक्ति इसमें लिखी गई है जो कि सही है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, बिल्कुल आपके सामने गोलमाल क्वेश्चन है। पूछा गया है बच्चा क्या बनकर उड़ना चाहता है। अभी पढ़ा अपनों ने कि बच्चा जो है तितली बनकर उड़ना चाहता है। पूछा गया है बच्चा चंदा क्यों बनना चाहता है? क्योंकि वह मामा पर प्यार दिखाना चाहता है, नहीं, क्योंकि वह पापा पर अकड़, नहीं, क्योंकि वह तारों पर अपनी सूरत, नहीं, क्योंकि वह तारों पर अपनी अकड़ दिखाना चाहता है। ये लाइन अपनों ने पैराग्राफ में पहले ही पढ़ी है। काव्य का उचित शीर्षक क्या है? मन की अभिलाषा, धन की अभिलाषा, तन की या पुष्प की? तो साथियों इसमें मन की अभिलाषा है। मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाऊं, मन करता है तितली बनकर दूर उड़ता जाऊं, ठीक है, इसमें मन की अभिलाषा है।
उसकी दिशा अच्छी नहीं है, इस वाक्य में एक गलत शब्द का प्रयोग हुआ है, उस शब्द को जानकर उसका सही शब्द पहचानिए। अच्छा, दशा, दिशाएं नहीं। ठीक है, यहाँ पे देखिए आप कि दिशा शब्द प्रयुक्त किया गया, उसकी दिशा अच्छी नहीं है, दिशा नहीं दशा होती है। क्या होती है? दशा होती है। तो आपका सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला कि उसकी दशा सही नहीं है। प्यारे साथियों, आज के इस वीडियो में हमारे जो है छत्तीस से सत्तर क्वेश्चन पूरे हो चुके हैं। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें, मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, आप भी मेहनत करें, मुझे सपोर्ट करें। ठीक है, वीडियो को शेयर करें, लगातार जुड़े रहें ताकि मैं हर दिन एक एक टॉपिक आपका एक एक क्वेश्चन के माध्यम से क्लियर करवाता जाऊं। और अगर अपन बहुत सारे क्वेश्चन कर लेंगे उसके बाद जो है आपकी हिंदी लगभग क्लियर हो जाएगी। ठीक है, आपका हिंदी वाला जो पार्ट है वो लगभग क्लियर हो जाएगा, फिर अपन आगे की बात करेंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।